नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel पर। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 26 April 2019 के इंपॉर्टेंट Current Affairs. स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन से, और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, बेल बटन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, इससे आपको फ्री में नोटिफिकेशन आते रहेंगे जब भी मैं कोई नई जानकारी डालूंगी। और अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट कर रहे हैं, आपको बता दूं अपने दो चैनल है, एक यही चैनल है मीत Academy और एक है technical government job all over India. वो चैनल इससे पहले से ही है और 3 लाख के करीब उसमें सब्सक्राइबर है हमारे, और उसको आप ज़रूर सब्सक्राइब करें ना। कोई भी अपकमिंग गवर्नमेंट एग्जाम है या जो चल रहे होते हैं उसकी जानकारी सबसे पहले आपको उस चैनल पे मिल जाती है। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन से। World malaria day has been celebrated, यानी कि विश्व मलेरिया दिवस अभी कब मनाया गया है? सो कब मनाया गया? 25 April को। हर साल मनाया जाता है 25 April को, आपको याद रखना है। अब 2019 में जो मनाया गया इसकी थीम क्या रखी गई है, ये इंपॉर्टेंट है। सो लिखिए zero malaria starts with me. फिर से रिपीट करूंगी इसकी theme, zero malaria starts with me, मतलब मलेरिया को शून्य स्तर पर लेके जाने की शुरुआत अपने आप से, मतलब स्वयं से। सो आपको याद रखना है, ठीक है। इसका पर्पस क्या है, मतलब क्यों मनाया जाता है, यानी कि घातक बीमारी से, मतलब फेटल इलनेस, ठीक है, उससे लोगों को जागरूक करना, मतलब अवेयरनेस फैलाना, ठीक है। और इसका जो आयोजन है वो कौन करता है, ये इंपॉर्टेंट है। देखिए डब्ल्यू एच ओ, यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन हर साल इसका आयोजन करती है, आपको याद रखना है। और इसका उद्देश्य मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है। और इसका जो ट्रीटमेंट है, रेस्क्यू है, यानी कि बचाव है और ट्रीटमेंट है, ठीक है। और अंतिम तौर तक इस बीमारी को पूरी तरह से ख़त्म करना इनका मेन पर्पस है, आपको याद रखना है। और डब्ल्यू एच ओ इसका आयोजन करता है। डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। और इसकी स्थापना हुई थी 7 April 1948 को, यानी कि सेवन्थ April 1948 को स्थापना हुई थी डब्ल्यू एच ओ की, यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की। नेक्स्ट देखिए, national Panchayati Raj day has been celebrated, यानी कि राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया गया है? पहले हमने बात की है विश्व मलेरिया दिवस की, यानी कि वर्ल्ड मलेरिया डे की, जो कि 25 April को मनाया गया है। अब हम बात किसकी कर रहे हैं? राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस, ये कब मनाया गया है? 24 April को, यानी इसका ऑप्शन थर्ड बिल्कुल सही आंसर है। दोनों को आपने सीक्वेंस वाइज डेट को याद कर लेना है, ठीक है। पंचायती राज दिवस, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया गया है 24 April को और विश्व मलेरिया दिवस मनाया गया है 25 April को, ठीक है। बात कर रहे हैं राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस की। इसकी शुरुआत किसके द्वारा की गई थी?
मनमोहन सिंह जी के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी जब वो प्राइम मिनिस्टर थे।
और 24 April को ही इसकी शुरुआत की गई थी, लेकिन कब? 2010 में, ठीक है। 24 April 2010 को इसकी शुरुआत की गई थी, तब से ये कंटिन्यूसली मनाया जा रहा है। और कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है कि इंडिया में सबसे पहले इसकी शुरुआत कब की गई है, कहाँ पे मतलब लागू किया गया इसको, कहाँ पे किया गया? राजस्थान में, राजस्थान के नागौर स्टेट में इसको लागू किया गया। नेक्स्ट देखिए, Where is the e commerce company Flipkart installed its one more own data center? मतलब ई कॉमर्स कंपनी फ्लिपकार्ट, ठीक है, इन्होंने अपना एक और डेटा सेंटर स्थापित किया है अभी। सो वो कहाँ पे किया है, कहाँ पे स्थापित किया है? हैदराबाद में। यानी इसका ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अब आप सोच रहे होंगे एक और, एक और मतलब इन्होंने सेकंड किया है, इनका पहले फर्स्ट भी है, कहाँ पे? तेलंगाना में। याद रखिएगा अगर क्वेश्चन आ जाए एग्जाम में कि ई कॉमर्स कंपनी फ्लिपकार्ट का जो पहला डेटा सेंटर है वो कहाँ पे है, कहाँ पे है? तेलंगाना में। अब एक और स्थापित किया गया है हैदराबाद में। सो आपको याद रखना है टेक्निकल फ्रेमवर्क को यानी कि तकनीकी ढांचे को मजबूत करने के लिए तेलंगाना में इन्होंने पहले इन्वेस्टमेंट की घोषणा की, अब यह कंट्री में भी फ्लिपकार्ट का दूसरा बन चुका है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, which bank has sold its full share to the government in N H B NABARD, यानी एन एच बी नाबार्ड में किस बैंक ने गवर्नमेंट को अपनी पूरी हिस्सेदारी मतलब बेच दी है, ठीक है। सो किस बैंक ने बेची है? आरबीआई ने, यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने। आपको याद रखना है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 1470 करोड़ रुपए में बेची है, ये इंपॉर्टेंट टर्म है, 1470 करोड़ रुपए में बेच दी अपनी सारी हिस्सेदारी। एनएचबी और नाबार्ड दोनों की फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए। नेशनल हाउसिंग बैंक, ठीक है, और नाबार्ड की क्या है? National bank for agriculture and rural development, आपको याद रखना है। नाबार्ड की हम बात करें, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में, और इसकी स्थापना हुई 12 जुलाई 1982 को। किसकी? नाबार्ड की। याद रखिएगा इसकी स्थापना कब हुई और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है। अब आरबीआई ने अपनी पूरी हिस्सेदारी इनको सेल की है 1470 करोड़ रुपए में। आरबीआई के बारे में थोड़ा जान लो, 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना हुई थी, याद रखिएगा 1 अप्रैल 1935 को, ठीक है। और इसका हेडक्वार्टर भी कहाँ पे है? मुंबई में। और इनके प्रेजेंटली जो गवर्नर है वो कौन है? शक्तिकांत दास, आपको याद रख लेना है। नेक्स्ट देखिए, which country has tested the indigenous cruise missile in the Arabian Sea, यानी किस देश ने या किस कंट्री ने अरब सागर में, अरेबियन सी मतलब अरब सागर, ठीक है, अरब सागर में स्वदेशी क्रूज मिसाइल यानी कि इंडिजिनस क्रूज मिसाइल का परीक्षण किया है, मतलब टेस्ट किया है। सो किस कंट्री ने अभी किया है? पाकिस्तान ने, यानी कि इसका ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है, यानी कि सफलतापूर्वक परीक्षण मतलब किया है इन्होंने, सक्सेसफुली टेस्ट किया है, आपको याद रख लेना है। कैपिटल क्या है पाकिस्तान की? इस्लामाबाद। पाकिस्तानी रुपया इसकी करेंसी है और गवर्नर है इनके प्रेजेंट टाइम के doctor Arif Alvi and prime minister है इमरान खान, आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, which country declared the army of America या यूएसए अ टेररिस्ट, यानी किस देश ने अमेरिका की सेना को, ठीक है, अमेरिका आर्मी को आतंकवादी घोषित किया है, डिक्लेयर कर दिया है, टेररिस्ट डिक्लेयर कर दिया है। सो किस देश ने डिक्लेयर किया है? ईरान ने, यानी कि ऑप्शन थर्ड इसका सही आंसर है। बात कर रहे हैं हम अमेरिका की और ईरान की। सबसे पहले बात करते हैं अमेरिका की। इसकी करेंसी क्या है? यूएस डॉलर और इनकी कैपिटल है वाशिंगटन डीसी। ईरान की मेनली हम बात कर रहे हैं, ईरान की कैपिटल क्या है? तेहरान। नोट कर लीजिए T E H R A N, Tehran इसकी कैपिटल है। रियाल आर आई ए एल इसकी करेंसी है और हसन रूहानी इनके प्रेजेंट टाइम के प्रेसिडेंट है। किसके? ईरान के। नेक्स्ट देखिए, which country has issued a postage stamp on Ramayan topic, यानी किस कंट्री ने या किस देश ने रामायण के विषय पर, रामायण के टॉपिक पर डाक टिकट अभी यानी पोस्टेज स्टैम्प जारी किया है। सो किन्होंने अभी जारी किया है? इंडोनेशिया ने, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। आपको याद रखना है ये क्यों किया गया है। सत्तरवां, अभी आपको अगर पता हो, सत्तरवां वर्षगांठ मनाया गया था, ठीक है, किसके बीच में? इंडिया और इंडोनेशिया की जो पॉलिटिकल रिलेशन है, ठीक है, उसके लिए। तो उसी टाइम ये किया गया है कि रामायण के टॉपिक पर डाक टिकट जारी किया गया है। बात किसकी करें हम? इंडोनेशिया की। इसकी कैपिटल क्या है? जकार्ता और करेंसी है इंडोनेशियन रुपया और प्रेसिडेंट है इनके प्रेजेंट टाइम के जोको विडोडो। लिख लीजिए J O K O W I D O D O, ठीक है, जोको विडोडो इनके प्रेजेंट टाइम के प्रेसिडेंट है। किसके? इंडोनेशिया के। नेक्स्ट है, who resigned from the post of ASSOCHAM general secretary, यानी एसोचैम के महासचिव पद से यानी जनरल सेक्रेटरी के पद से या पोस्ट से किसने अभी रिजाइन कर दिया है, मतलब किसने इस्तीफा कर दिया है, किसने किया है? यूके वर्मा, यानी उदय कुमार वर्मा, ठीक है, पूरा नाम भी इनका आप याद रखिएगा, उदय कुमार वर्मा है जिन्होंने रिजाइन कर दिया है। एसोचैम, इसकी फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है, काफ़ी एग्जाम्स में रिपीट हो चुकी है, ठीक है, इसकी फुल फॉर्म ध्यान से नोट कर लीजिए, the associated chambers of commerce and industry of India. फिर से रिपीट करूंगी, the associated chambers of commerce and industry of India, किसकी फुल फॉर्म है? एसोचैम की, जिसकी स्थापना हुई 1921 में, ठीक है, इसकी स्थापना हुई थी 1921 में, हेडक्वार्टर है इसका न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट देखिए, in the name of Donald Trump who nominated the town of Golan Heights, यानी कि डोनाल्ड ट्रंप के नाम पर गोलन हाइट्स नगर को यानी टाउन को किसने नॉमिनेट किया है, मतलब किसने नामित किया है, किसने किया है? इसराइल ने। याद रखिएगा इसराइल है जिसने डोनाल्ड ट्रंप के नाम पर गोलन हाइट्स के नगर को नामित किया है। एक्चुअल में 1967 में क्या हुआ था, इसराइल ने कब्जा कर लिया था इसके ऊपर, किसके ऊपर? गोलन हाइट्स के ऊपर। उसके बाद इन्हें इसको छोड़ना पड़ा। फिर अमेरिका ने ऑफिशियली गोलन हाइट्स को इसराइल का पार्ट डिक्लेयर कर दिया है। सो आपको याद रखना है।
नेक्स्ट है which state has inaugurated SVEEP, यानी स्वीप का अभी उद्घाटन किस राज्य ने किया है, किस स्टेट ने किया है। स्वीप मतलब systematic voters education and electoral participation programme. फिर से रिपीट करूंगी स्वीप की full form, systematic voters education and electoral participate programme, ठीक है। इसका उद्घाटन के भी किस स्टेट ने किया है? जम्मू कश्मीर ने, यानी कि इसका ऑप्शन थर्ड बिल्कुल सही आंसर है। जम्मू कश्मीर ने इसका उद्घाटन किया है। जम्मू कश्मीर की कैपिटल आप नोट कर लीजिए, मैंने आपको पहले भी काफ़ी बार बताया, समर में अलग है, विंटर में अलग है। समर में श्रीनगर है और विंटर में है जम्मू। किसकी कैपिटल? जम्मू कश्मीर की। और इनके प्रेजेंटली कोई भी चीफ मिनिस्टर नहीं है यहाँ पे, आपको याद रखना है। सत्यपाल मलिक इनके प्रेजेंटली गवर्नर है। और सिर्फ जम्मू कश्मीर ही ऐसी जगह है जहाँ पर चीफ मिनिस्टर का जो टाइम पीरियड है, कार्यकाल है, छः साल का होता है। बाकी जगह पे आपको पता है पाँच साल का ही होता है, लेकिन अभी यहाँ पे कोई भी सीएम नहीं है। नेक्स्ट देखिए, which medal won by Bajrang Punia in Asian wrestling championship, यानी एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में बजरंग पूनिया ने कौन सा पदक अभी जीता है, कौन सा मेडल जीता है। सो अभी अभी एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में, यानी एशियाई एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप में बजरंग पूनिया ने गोल्ड मेडल जीता है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। और ये हुए कहाँ पे है? चाइना में। चाइना की हम बात कर रहे हैं, बीजिंग इसकी कैपिटल है, B E I J I N G, Beijing इसकी कैपिटल है। करेंसी है रेनमिनबी, नोट कर लेना साथ साथ में, इंपॉर्टेंट होती है ये चीज़ें, ठीक है। रेनमिनबी इसकी करेंसी है और जी जिनपिंग इनके प्रेजेंट टाइम के प्रेसिडेंट है। नेक्स्ट है, which women has been given the award of best cricketer, मतलब किस महिला को, किस लेडी को अभी सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर का यानी बेस्ट क्रिकेटर का पुरस्कार दिया गया है। सो किसको अभी दिया गया है? झूलन गोस्वामी को, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर है, ठीक है। झूलन गोस्वामी है जिनको बेस्ट क्रिकेटर का अवार्ड दिया गया है, आपको याद रख लेना है, ठीक है। और वनडे मैच में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाली महिला क्रिकेटर का अगर सबसे पहले नाम आता है, वर्ल्ड की अगर हम बात करें, वो भी किनका नाम आता है? झूलन गोस्वामी का, ठीक है, आपको याद रखना है। आगे भी क्वेश्चंस हैं। आगे क्वेश्चन देखने से पहले कल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, जेट एयरवेज बोर्ड से अभी किसने इस्तीफा दिया है? पहले गोयल्स ने दिया था, नरेश गोयल और उनकी वाइफ अनीता गोयल ने। उसके बाद मैंने आपको बताया था नसीम जायदी, यानी ऑप्शन बी इनका सही आंसर है। जितने भी स्टूडेंट्स ने इसका आंसर दिया है बिल्कुल सही आंसर दिया है। जेट एयरवेज से अभी इस्तीफा दिया है नसीम जायदी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखने से पहले आज का क्वेश्चन पहले आप नोट कर लीजिए। Where has organised second edition of India Indonesia infrastructure forum, यानी भारत इंडोनेशिया इंफ्रास्ट्रक्चर फोरम का दूसरा संस्करण यानी कि सेकंड एडिशन कहाँ पे आयोजित किया गया है? चार ऑप्शंस आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, आपको अपना सही आंसर इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर देना है। जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको साथ में पता है जरूर बताया कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट देखिए, Which country has successfully tested the world's first floating nuclear power plant? यानी कि किस कंट्री ने या किस देश ने वर्ल्ड के पहले, मतलब दुनिया के पहले तैरते परमाणु ऊर्जा संयंत्र का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है, सक्सेसफुली यानी कि इसको टेस्ट किया है। किसने किया है? रशिया ने। अब रशिया ने किया है, इसकी कैपिटल क्या है? मॉस्को। नोट कर लीजिएगा, इसकी कैपिटल है मॉस्को। और रशियन रूबल इसकी क्या है? रशियन रूबल इसकी करेंसी है, R U B L E, ठीक है। रशियन रूबल इसकी करेंसी है और इनके प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन। नोट कर लीजिएगा, इनका नाम भी व्लादिमीर पुतिन इनके प्रेजेंटली प्रेसिडेंट है। नेक्स्ट है, how much did the government increase the authorised capital of Allahabad bank? यानी सरकार ने इलाहाबाद बैंक की अधिकृत पूंजी में, ठीक है, कितनी वृद्धि की है? कितनी वृद्धि की है? 8000 करोड़ रुपए, ठीक है। और इससे पहले कितनी थी ये भी इंपॉर्टेंट है, लिखिए, इससे पहले थी 5000 करोड़ रुपए, जो कि मैंने ऑप्शन बी भी दे रखा है। अब कितनी हो गई है? 8000 करोड़ रुपए, आपको याद रखना है। इलाहाबाद बैंक की हम बात करें, इसके एमडी एंड सीईओ कौन है? एस एस मल्लिकार्जुन रॉय इनके प्रेजेंटली एमडी और सीईओ है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? कोलकाता में, आपको याद रखना है, ठीक है। और इसके अलावा Haryana GK, Punjab GK, India GK, computer GK, agriculture, कोई भी आप बेस्ट बुक से ढूंढ रहे हैं पीडीएफ फॉर्मेट में आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। अगर आपको नीड है आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल बुक्स है वो, आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। अपकमिंग एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें हमने डिस्कस किया है 26 April 2019 के इंपॉर्टेंट Current Affairs। जल्दी से जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Thanks for watching.